नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineering jobs में। थंबनेल देख के आपको पता चल ही गया होगा आज के वीडियो में हम बात करेंगे SSC JE exam को First Attempt में क्लियर कैसे करें। साथ में हम डिस्कस करेंगे इस एग्जाम का पैटर्न, एग्जाम सिलेबस और जो प्रीवियस ईयर में जो एग्जाम हुए थे उसमें कट ऑफ क्या था, यानी कि 2016 से लेके 2019 तक जो भी एग्जाम हुए थे उसमें कट ऑफ क्या था और आने वाले एग्जाम 2020-21 में एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होने वाला है, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और वीडियो के लास्ट में हम डिस्कस करेंगे सेफ स्कोर क्या होना चाहिए 2020-21 की एग्जाम को क्लियर करने के लिए और साथ में क्या प्रॉपर स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए इस एग्जाम SSC JE exam को क्लियर करने के लिए। तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में कवर करेंगे, यानी कि इस वीडियो को एंड तक देखिए, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिए, यानी कि बहुत सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा परिचय देना चाहूँगा। मेरा नाम है जय गोहिल। यदि आप हमसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो इन आईडीज़ पर आप फॉलो कर सकते हैं। यदि क्वेश्चन और कोई क्वेरी को पूछने के लिए आप मुझे पर्सनली भी इंस्टाग्राम पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये है मेरा Instagram हैंडल जय गोहिल अंडरस्कोर ऑफिशियल। तो without wasting of time let's get started. अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। सबसे पहले तो बात करते हैं SSC JE exam का पैटर्न क्या है। तो देखिए दोस्तों, जो SSC JE exam है वो दो स्टेजेस में होते हैं। फर्स्ट स्टेज है हमारा पेपर वन और दूसरा स्टेज है हमारा पेपर टू। पेपर वन के अंदर होगा हमारा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी कि जो ऑब्जेक्टिव का टाइप क्वेश्चन है उसमें पेपर वन में आएंगे, यानी कि उसे कहेंगे हम प्रिलिमिनरी एग्जाम। और पेपर टू है हमारा होगा रिटन टेस्ट, यानी कि जो हम कॉलेज में जो सेमेस्टर वाइज जो एग्जाम देते हैं उस प्रकार के हमारा कन्वेंशनल टाइप पेपर होगा हमारा टू। अब जो पेपर वन है दोस्तों उसमें 200 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और उसके अटेम्प्ट के लिए आपको दो घंटे दिए जाएंगे। सेम सिमिलर टाइप है, यहाँ पर पेपर टू को लिए आपको 300 मार्क का क्वेश्चन होगा और आपको उसको अटेम्प्ट करने के लिए दो घंटे दिए जाएंगे। यानी कि पेपर वन आप अगर क्लियर करते हैं तो आप अपीयर होगे पेपर टू के लिए। तो ये सारे आपको वो जो पैटर्न है वो आपको पता होनी चाहिए। पहले तो हम डिस्कस करेंगे जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है उसमें हम क्या-क्या जो इम्पोर्टेंट थिंग है उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं उसके सिलेबस के बारे में। तो जो हमारा SSC JE का जो सिलेबस है दोस्तों वो तीन स्टेजेस पे डिवाइड किया गया है। फर्स्ट स्टेज है हमारा जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग, वो आपका होगा 50 क्वेश्चन, यानी कि 50 क्वेश्चन आएंगे और 50 मार्क्स होंगे। दूसरा सेक्शन है हमारा जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस के भी आपको 50 क्वेश्चन हो गए और उसके लिए भी आपको 50 मार्क्स हो गए।
और थर्ड जो हमारा स्टेजेस है वो है हमारा जो जनरल इंजीनियरिंग, या फिर आप सिविल हो, मैकेनिकल हो या इलेक्ट्रिकल हो, तो तीनों जो हमारा टेक्निकल पोर्शन है वो आपका क्वेश्चन होगा 100 मार्क का और उसमें भी आपको 100 मार्क्स मिलेंगे 100 क्वेश्चन के। तो ये हमारा तीन स्टेजेस में हमारा पेपर वन डिफाइन हो जाता है दोस्तों। यहाँ तक आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो आपको क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है पेपर वन को देने के लिए, कौन सी कौन सी जो इम्पोर्टेंट थिंग है उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है जो हमारा जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का है जो क्वेश्चन है, और बाद में आता है जनरल अवेयरनेस। ये सारा का सारा जो, जो स्ट्रीम है हमको थ्री स्टेजेस में डिवाइड होता है। First general intelligence, general awareness और हमारा थर्ड पोर्शन आता है टेक्निकल का। वो सारा मिलाकर हमको कितने क्वेश्चन आएंगे, 200 क्वेश्चन आएंगे। उसको अटेम्प्ट के लिए आपको कितना टाइम मिलेगा, दो आवर्स यानी कि 120 मिनट आपको मिलेंगे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट के लिए। अगर आपका किसी भी एक, अ, क्वेश्चन है उसको गलत हो जाएगा तो उस टाइम पे आपका पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंटेज आपका डिडक्ट हो जाएगा। यानी कि एक क्वेश्चन का आपको मिल रहा है एक मार्क्स, यानी कि एक मार्क्स जो आपका मिल रहा है एक क्वेश्चन पे, तो जितने भी आपको मार्क्स आपके सही हुए हैं उसमें से जो गलत हुआ तो आपको पॉइंट ट्वेंटी फाइव आपका डिडक्ट हो जाएगा। तो ये बात भी आप माइंड में रख सकते हैं। तो अभी जैसे मैंने बात की कि एक मार्क मिलेगा आपको हर एक क्वेश्चन का जो आपका सही होता है तो। और एक और चीज़ आपको यहाँ पर बता दूं कि जो SSC JE है उस उन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि ये तीनों स्टेज यानी कि जनरल इंटेलिजेंसी, जनरल अवेयरनेस और हमारा थर्ड फोर्थ स्टेज है हमारा टेक्निकल। तो ये जो जनरल इंजीनियरिंग का जो सेक्शन आप अटेम्प्ट नहीं करेंगे तो यानी कि जो आपका जो पेपर है पेपर वन उसको हम इवेल्यूट नहीं करेंगे, राइट। तो आपको तीनों के तीनों जो स्टेजेस है उसको सारे के सारे आपको अटेम्प्ट करने हैं तो ही आपका SSC JE paper one का इवैल्यूएशन होगा, वरना नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको पेपर वन के लिए आपको पता होनी चाहिए, सारे डिटेल में स्टडी कर लीजिए। अब बात करते हैं हमारे पेपर टू के बारे में। हमारा जो पेपर टू है दोस्तों वो पूरा 300 मार्क का क्वेश्चंस है, राइट, और आपको दिए जाने वाले हैं दो घंटे। अब जो दो घंटे हैं दोस्तों इसी में आपको 300 मार्क का जो पेपर है वो आपको अटेम्प्ट करना है। एक पार्ट होगा जनरल, अ, अ, इंजीनियरिंग का, वो होगा सिविल स्ट्रक्चर या फिर इलेक्ट्रिकल या फिर आपका हो सकता है मैकेनिकल, सिविल इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल। इसमें क्या होगा, आपको सिक्स क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, उसमें से आपको पांच क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, यानी कि सिक्स में से पांच क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। ईच सेक्शन ईच क्वेश्चन का आपको मार्क्स होगा दोस्तों सिक्सटी।
बराबर। तो 60 इंटू मल्टीप्लाई बाई 5 कर देंगे तो हमारा हो जाएगा 300 मार्क का हमारा कंप्लीट पेपर 2। तो आपको क्या-क्या चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि जो 6 क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले हैं उनमें से आपको 5 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, यानी कि एक क्वेश्चन आपको जो ऑप्शन चूज कर सकते हैं, जो भी हमारी स्ट्रेंथ हो उस हिसाब से हम कोई भी 6 में से 5 क्वेश्चन हम अटेम्प्ट कर सकते हैं। अब ये 5 क्वेश्चन है दोस्तों, उसमें भी आपको divide question A, question B, C और डी, ये चारों जो सब सेक्शन सब क्वेश्चन कह सकते हैं उसमें डिवाइड हो जाएगा, राइट। और सभी जो क्वेश्चन है उसके कितने मार्क्स होंगे आपके 60 मार्क्स होंगे। तो इस तरह से आपका पेपर 2 हो जाएगा। अब अगर आप पेपर 1 को क्लियर करते हैं तभी आपको पेपर 2 अटेम्प्ट के लिए आपको बुलाएंगे, राइट। अगर पेपर 1 प्रीलिमिनरी एग्जाम आपके क्लियर होगी तभी आप एलिजिबल होगे एग्जाम पेपर 2 के लिए। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं SSC JE के जो प्रीवियस ईयर के जो एग्जाम पेपर हुए थे उसमें कट ऑफ किया था। तो देखिए दोस्तों, कट ऑफ की बात करते हैं तो वहां पर जो हमारा सबसे ज्यादा फोकस रहता है, क्यों हमारा कट ऑफ पे रहता है, क्योंकि हर साल से जो कंपटीशन है वो बढ़ती जा रही है। पेपर का जो टफनेस है दोस्तों वो बढ़ता नहीं है, टफनेस वो वही रहता है, वही पैटर्न से एग्जाम आती है। मगर जो हर साल जो बच्चे पास आउट होते हैं, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हो जाते हैं, उसके बाद इंजीनियरिंग ग्रेजुएट होने जाने के बाद SSC JE के लिए वो अप्लाई करते हैं। तो वही सब चीज़ें के लिए जो हमारा एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो भी बढ़ता जा रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो 2016 से लेके 2017 का जो पेपर हुआ था उसमें SSC JE का कट ऑफ किया था, जो जनरल के लिए 100 था, ओबीसी के लिए 92.5 था, वैसे ही एससी एसटी के लिए नियर अबाउट 84.50, राइट। तो ये था हमारा 2016-17 का कट ऑफ। वैसे ही हमारा 2017-18 का कट ऑफ देखें तो बढ़ जाता है जनरल कैटेगरी के लिए। जनरल कैटेगरी के लिए हमारा बढ़ जाता है 117। और देख सकते हैं हमारा जो ओबीसी का कट ऑफ है वो दो पिछले साल से जो जनरल का कट ऑफ था उससे भी ज़्यादा बढ़ गया है, राइट। तो वो था हमारा 110.75। तो आप देख सकते हैं कि साल बढ़ने के वजह से जो टफनेस है एग्जाम की वो नहीं बढ़ती, यानी कि जो हमारा जो कंपटीशन है वो बढ़ता जाता है। तो आपको क्या करना है, बेसिकली आपको भी अच्छे से प्रिपेयर करना है SSC JE के लिए। कोई भी बुक आप ही रीड कर सकते हैं। हम आने वाले वीडियो में हम बताने वाले हैं को, कौन सी बुक यूज़ करनी है, क्या प्रॉपर स्ट्रेटजी अपनों अपने एग्जाम के लिए अपनानी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एससी एसटी के लिए कट ऑफ है 10, एससी के लिए और एसटी के लिए है 105।
ऐसे ही हम बात करते हैं 2018 का जो पेपर हुआ था SSC JE में, उसका जो हमारा जनरल का जो कट ऑफ था वो था 127। तो ये आप देख सकते हैं कि हर साल जो कट ऑफ है बढ़ता जा रहा है। ओबीसी के लिए 122.91 हो गया और एससी के लिए 107 और सिमिलर है एसटी के लिए 107.1। तो ये था हमारा जो 2016 से लेके 2018 तक जो भी हमारा कट ऑफ बढ़ता जा रहा है, उसी हिसाब से हमको प्रिपरेशन है वो उसकी प्रॉपर स्ट्रेटजी अपनानी होगी, राइट। तो अब बात करते हैं कि जो हमारे आने वाला जो पेपर है 2020-21 में, तो उसमें एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होना चाहिए। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारा हर साल general category, OBSC, OBC, SC, ST का जो कट ऑफ है वो बढ़ता जा रहा है। उसी वजह से हमको भी हमारी प्रिपरेशन को भी हमारी मजबूत बनानी होगी। तो हमारा जो जनरल कैटेगरी है 2020-21 की अगर हम बात करते हैं तो आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकता है 135, राइट। 135 लेके आप टारगेट को लेकर आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। ओबीसी के लिए 130, एससी के लिए और एसटी के लिए 110। तो ये सारी जो स्ट्रेटजी है दोस्तों, ये सारा जो कट ऑफ है वो आप 2020-21 की जो एग्जाम है SSC JE में उसको आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सेफ स्कोर क्या होना चाहिए। कट ऑफ जान लिया दोस्तों, तो अब बात करेंगे सेफ स्कोर क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं सिविल इंजीनियरिंग के लिए। तो अभी हमने देखा कि हर साल जो कट ऑफ है बढ़ता जा रहा है, उसी हिसाब से अगर आप 140 प्लस मार्क्स लेके आते हैं आउट ऑफ 200 तो आपका सेफ स्कोर कहलाता है। और मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के इलेक्ट्रिकल के लिए हो जाएगा आपका 155 प्लस, यानी कि जो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की वैकेंसी है दोस्तों वो बहुत ही कम होती है, उसी वजह से जो कट ऑफ है वो बढ़ता जा रहा है हर साल। और हमारे जो सिविल इंजीनियरिंग की वैकेंसी वो काफ़ी ज़्यादा होती है compare to mechanical and electrical engineering, यानी कि उसका जो कट ऑफ है वो कंपेरेटिवली लो होता है। तो आपको क्या एक्सपेक्ट करना है, 140 प्लस टारगेट आप रखते हैं तो आप इजीली अपीयर हो जाएंगे एग्जाम पेपर 2 के लिए, राइट। और हमारे हम कंबाइंड बात करते हैं, अगर आपको SSC JE 2020-21 में आपको सिलेक्शन पाना है तो आपको कितने स्कोर लाना होगा, तो सिविल इंजीनियरिंग के लिए आपको 280 प्लस स्कोर लाना होगा। अगर आप दोनों पेपर मिला के, पेपर 1 और पेपर 2 दोनों मिला के 280 प्लस आपका स्कोर हो जाता है तो आपका डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वही बात अगर मैं मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए करूं तो आपका स्कोर हो जाएगा 320 से लेके 350, यानी कि 320 से 350 आपका स्कोर हो जाता है मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल के लिए, तो आपका सिलेक्शन कंफर्म है।
तो आपको यही टारगेट रख के आपको प्रिपरेशन करनी है दोस्तों। अगर आपका 280 से कम आ जाता है तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, या अगर आपका जो कट ऑफ है वो इसी बीच के होगा, इसी जो 280 है उसके आसपास ही आपको दिखा देगा। तो ये था आपका सेफ स्कोर। अब बात करते हैं प्रॉपर स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए दोस्तों। प्रॉपर स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए इस SSC JE को First Attempt में पास करने के लिए, क्लियर करने के लिए। तो हमारा जो पेपर वन है दोस्तों उसमें 200 क्वेश्चन है और 200 मार्क्स है, राइट। तो 200 पॉइंट के लिए आपको क्या करना चाहिए कि जो हमारा टेक्निकल है दोस्तों वो है हमारा 100, रीजनिंग 50 है और जनरल स्टडीज भी हमारा 50 है। तो आपको क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए कि जो अगर आप टेक्निकल में 70 से भी ज़्यादा जो मार्क्स या पॉइंट लेके आ सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है दोस्तों। और रीजनिंग है दोस्तों उसमें आप 40 प्लस या 45 आपका स्कोर हो जाता है तो वेल एंड गुड, क्योंकि यही सब चीज़ें आपको पेपर वन क्वालिफाई करने के लिए मदद रूप होगा, राइट। और जनरल स्टडीज़ में बहुत सारे बच्चों को काफ़ी जो दिक्कतें आती है, क्योंकि जो जनरल स्टडीज़ है दोस्तों वो इंजीनियरिंग स्टूडेंट इतना पढ़ते नहीं है। क्योंकि पढ़ते क्यों नहीं है दोस्तों, जो हमारा रीजनिंग पोर्शन है और टेक्निकल है वो तो सारा हम ग्रेजुएशन में पढ़ के आते हैं, इसलिए वो तो अच्छा होता है। मगर जो हमारा जनरल स्टडीज़ का जो 50 क्वेश्चन है दोस्तों उसको हम अच्छे से अटेम्प्ट नहीं करते और उसी वजह से हमारा सिलेक्शन नहीं होता। तो आपको क्या न करना है, तो जनरल स्टडीज़ में आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। जनरल स्टडीज़ में कौन से कौन से टॉपिक आते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। अब जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी है वो आपको प्रिपेयर करना है अप टू स्टैंडर्ड 10 के लिए। 10 के जो समकक्ष आपका जो सिलेबस है वो डिफाइन होता है SSC JE के लिए, यानी कि स्टैंडर्ड 8, 9 और 10 का आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पता होना चाहिए। इसी में से आपको क्वेश्चन से आते हैं। एक और चीज़ आपको पता होनी चाहिए, जो जनरल स्टडीज़ है उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के अलावा general awareness, history, Indian history, right, geography, Indian geography, polity, polity और इकोनॉमिक्स, और लास्ट में है हमारा करंट अफेयर। तो ये सारी जो चीज़ें हैं आपको अच्छे से प्रिपेयर करनी है। करंट अफेयर्स दोस्तों अच्छे से प्रिपेयर करिए और करंट अफेयर्स के मुताबिक ही आपको पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, जियोग्राफी आपको प्रिपरेशन करनी है। मान लीजिए कि अभी कोई हमारा 2020 में जो हमारा कोरोना पेंडेमिक सिचुएशन की वजह से हमारा इकोनॉमिक बहुत ही ज़्यादा गिर गया है, तो वही आपको सब डिटेल में डिस्कस या फिर डिटेल में स्टडी करना है। तो वहाँ से ही क्वेश्चन निकल सकता है कि हमारी जो जीडीपी है वो 2020-21 में एक्सपेक्टेड किया है, राइट। मूडीज के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो हमारी जीडीपी है 2020-21 की क्या हो सकती है, वो सारा पॉइंट किस में आ जाएगा, इकोनॉमिक्स में आ जाएगा। फिर एक बात है पॉलिटी के बारे में, तो अभी हमने देखा था कि जो सितंबर अक्टूबर महीने के अंदर जो फार्मर्स के 3 बिल आए थे, तो सब हम किस में कंसीडर कर सकते हैं, पॉलिटी के बारे में। जियोग्राफी है, हिस्ट्री है, जो सारे दिन हमारे जो रिसेंटली आते जाते रहते हैं उसको भी हम हिस्ट्री के हिस्ट्री के साथ जुड़ के हम हिस्ट्री को प्रिपेयर करना पड़ेगा। अगर आप जनरल स्टडी अच्छे से प्रिपेयर करते हैं तभी आपका SSC JE First Attempt में क्लियर हो जाएगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है while the while the preparation of SSC JE. अब बात करते हैं सेफ मार्क्स डिवीजन क्या होना चाहिए। तो अभी हमने बात की ऐसे ही जो हमारा टेक्निकल है, अगर आप 70 प्लस स्कोर कर लेते हैं टेक्निकल के लिए और रीजनिंग के लिए 40 प्लस और जनरल स्टडीज़ के लिए आपका 30 प्लस अगर स्कोर हो जाता है तो कुल मिला के हो गया आपका 140 प्लस, 70 प्लस 40 कितना हो जाएगा 110 और हमारा 30 यानी कि हो जाएगा 140 प्लस। जो अगर आप 140 स्कोर कर लेते हैं दोस्तों तो भी आपका सिलेक्शन First Attempt में ही हो जाएगा। तो जो टेक्निकल क्वेश्चन है दोस्तों बहुत ही इजी होते हैं, उसको अटेम्प्ट करने के लिए आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। सबसे ज़्यादा आपको प्रिपरेशन में ध्यान और इम्पोर्टेंस देना है आपको जनरल स्टडीज़ में, क्योंकि जो हमारा टेक्निकल और रीजनिंग है हम ग्रेजुएशन लेवल में ही हम कंप्लीट कर देते हैं, अच्छे से प्रिपरेशन करते हैं उसके लिए। मगर हमारा जो जनरल स्टडीज़ है वो हम, हम सब का वीक रहता है, इसीलिए हमको ज़्यादातर प्रैक्टिस करनी है जनरल स्टडीज़ के बारे में। तो इस सारी जो हमने मैंने जो स्ट्रेटजी या फिर जिसने भी जिसके भी हमने पॉइंट डिस्कस किए वो सारे के सारे पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं while the preparation of the SSC JE. तो ये था हमारा आज का दोस्तों वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में ये वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो हमारे चैनल पे आते रहेंगे SSC JE के रिगार्डिंग, और बहुत कुछ जो करंट इश्यूज के बारे में है वो भी हम वीडियोस बनाते रहेंगे। तो thank you for watching this video guys, have a great day, have a nice day. और एक बात आपको बताना चाहूँगा, यदि आपको कोई क्वेश्चन और डाउट हो तो आप हमसे COMMENT बॉक्स में जुड़ सकते हैं, COMMENT बॉक्स में आपका क्वेश्चन डाल सकते हैं, या फिर मुझे पर्सनली जो हमारा जय गोहिल अंडरस्कोर ऑफिशियल है उस इंस्टाग्राम हैंडल पर भी आप अपने पर्सनल क्वेश्चन से मुझसे शेयर कर सकते हैं, मुझसे साझा कर सकते हैं। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good care and good care of yourself.